नमस्कार स्वाकत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल टिप सिंदी में दोस्तों आज मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट बताने वाली हूँ और जो एक्सपेरिमेंट बिल्कुल अलग होने वाला है क्योंकि आज हम एक खटमल को लेकर एक्सपेरिमेंट करेंगे जी हाँ दोस्तों आपको सुनने में अजीब लग रहा होगा मगर आज हम खटमल के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट करने वाले है ये मुझे बहुत परिशान कर चुके है बहुत परिशान हो चुकी हूँ मैं खटमल को लेकर रात पर सो भी नहीं पाती हूँ उनके वज़े से आज मैंने एक तरकीब सोची है इनको जड़ से खटम करने की वो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले हम चाहिए वाइट स्पिरिट जिसे हम धीनर कहते हैं जी हाँ दोस्तो यह है धीनर पैन वगेरा में काम आता है यह आपको किसी भी स्टेशनरी की दुकान पर असानी से मिल जाएगा यह काफी महगा भी नहीं है बहुत सस्ता है और यह बिल्कुल पानी की तरह ही आपको दिखाई देता है तो उसे दोस्तो एमल की आपको आवश्रकता होगी जी हाँ दोस्तो यह 10 से 12 रुपे के बीच में आपको सानी से मिल जाएगा जी हाँ दोस्तो इस स्पिरिट को एक छोटे से सिरिंज या फिर आप धकन में भी निकाल सकते हैं ध्यान रखे कि आपको अपनी साफधानी पूरी रखनी है जहाँ भी खटमल है वहाँ पर आपको उसको स्प्रे कर देना है या आप डाल भी सकते हैं जी हाँ दोस्तो एक बार जहाँ भी आप इसे डाल देते हैं वहाँ के खटमल मर जाते हैं दोस्तो खटमल ही नहीं उनके अंडे भी इस स्पिरिट से खटम हो जाते हैं और कभी भी वहाँ पर खटमल नहीं आते हैं जिया दोस्तो इसी तरीके से आप यहां पे खतम कर सकते हैं जब आप इसे स्प्रे करेंगे या डालेंगे वैसे ही तुरंद ये खतमल मर जाते हैं इसी तरह जहां भी खतमल रहते हैं वहां आपको ये दे देना है ये डालने के बाद आपको वेट करना है 5-2 मिनट तक तो आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा जिया दोस्तो ये 4-5 मिनट के अंदर खतम हो जाएंगे इसके अंडे भी खतम हो जाते हैं वे सड़ जाते हैं और खटमल पैदा नहीं हो पाते हैं तो दोस्तो इसी तरह से आप खतमल को जड़ से खतम कर सकते हैं दोस्तो हमाई वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना बुलें सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके